तो हेलो दोस्तों आज का इस वीडियो कुछ इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि जो भी वीडियो आप देखते होगे कि यार बड़े-बड़े होगे में कि बेक्ग्राउnd जो हता है कुछ दुसरे टाइप का मतलब जैसे एनीमेशन बोल सकतो बड़ा-बड़ा घिग एनीमेशन दीया जाता है तो केसे एड़ किया जाता है कि वाकई में क्या वह जो प्र या वह सुटिंग वीगनर जो एनिमेशन होती है आज की इसे के बारे में चरचा करेंगे तो हेलो दोस्तों मेरे नब सवलिच-पजापति और मेरी स्वागत करता हूँ तो प्रेंट्स आज हम लोग इसे के बारे में चर्चा करेंगे कि जो हमारे जो बीग बीग मतलब जो मुवी आती है उसका जो बैग्राउंड सीन है वो रियल में सूटिंग किया जाता है या फिर अधरवाइस कोई टीप से एंड ट्रिक का अपलाई किया जाता है मुवी बना करने के लिए तो बनेरी मेरे इस वीडियो का अंता तक और अगर आपने मेरे श्रॉण को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेला इकन को प्रेस कर लेना कुई कोई भी इंफर्मेशन टॉपिक से रिलेटेड वीडियो को पराता रहा तो आपके लिए तो सब्सक्राइब करते हैं तो देखे प्रेंट्स क्या होता है एक तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है जिसे क्रोमा की बोला जाता है ठीक है क्रोमा की बोला जाता है जिसके तहत कोई भी मुवी में देखे होंगे आप बाहू बली टू ले लो या फिर रोबोट टू पर डिजी aquí और जाजह से से लिया जाता है क्रोमा कि से एक टखनीक होती है जिसके तरतिक्स किसी का रियल आपको लगेगा कि हाँ यार यह जो बेक्राउंड है वो रियल है और महीं पर सुटिंग हो रही है तो फ्रेंड्स जो भी बिगनर जो मुवी होती है जिसमें अच्छा खासा कमाई होती है साउथ मुवी बोल सकते हो या फिर एनिमेशन टाइप का मुवी होती है उसमें क्या होता है क्रोमा की का यूज किया जाता है ज्यादतर किसी सीन में भी यूज होता है लेकिन ज्यादतर क्रोमा की का आजकल पहले एक सिरियल आता था जिसका नाम था सक्तिमान उसमें पहला बोल सकते हो पहला जिसे एनिमेशन वाला सिरियल बोला जाता था वो पहल उसमें जितना भी मूवी है एनिमेशन पाइप का यूज होता है एंड जावतर क्रोमा की का ही यूज होता है मूवी और भी एक्ट्रेक्टिव बनाने के लिए तो फ्रेंट से यही ती कुछ जयान कर रिए अगर आप लोगो को शोटी से जान करें आप लोग को अच्छी आमाप्राम!